सो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको electro hub यूट्यूब चैनल में। दोस्तों कैसे हैं सब लोग? आशा करता हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो ये जो एम्पलीफायर आप देख रहे हैं ना, ये Class D का amplifier है, जो कि एक एक मोनो amplifier है, जिसके अंदर पावर स्विच, बेस ट्रेबल और ब्लूटूथ पैनल मिल जाता है। इसको अप डाउन करके इसको चेंज किया जा सकता है, ऑक्स इनपुट प्लस ब्लूटूथ। और इसके अंदर क्या क्या सर्किट दिया गया है, क्या ट्रांसफार्मर लगाया गया है, टोटल आज डिटेल्स में बात करेंगे। दोनों सेम मॉडल का amplifier है, दोनों एक ही सर के पास जा रहा है। ये जा रहा है आपका चेन्नई में, ठीक है। तो चलिए इसका टेस्टिंग भी देखेंगे छोटा मोटा, और इसके जो डिटेल्स है इसके, उसके बारे में बात करेंगे, उसका क्या प्राइस है इस amplifier का ये भी हम जानेंगे। क्वालिटी कैसा है वो तो आप देख ही पाएंगे अभी। So it's the amplifier, this is, यहाँ पे देख सकते हैं बेस ट्रेबल हमने कौन सा यूज़ किए हैं। यहाँ पे हमारे electro hub ब्रांड का बेस ट्रेबल यूज़ किए हैं, electro hub ब्रांड का आपका Class D सर्किट यूज़ किए हैं, और यूसोनिक का कैपेसिटर यूज़ किए हैं, और ट्रांसफार्मर भी electro hub वाला ट्रांसफार्मर है, हमारा खुद का मैन्युफैक्चरिंग ट्रांसफार्मर है, जो कि बेस्ट ट्रांसफार्मर मैं मानता हूँ और आप लोग भी मानते होंगे, ठीक है, क्योंकि क्वालिटी में कहीं पे कंप्रोमाइज़ किया नहीं जाता है हमारी यहाँ पर ट्रांसफार्मर के ऊपर और सर्किट्स के ऊपर। और टोटली असेंबलिंग एंड वायरिंग आप देख सकते हैं, तो आपको यहाँ से ही पता लग जाएगा कि इसकी क्वालिटी कैसा होने वाला है, कैसा चलने वाला है। और ये ट्रांसफार्मर जो सिक्सटी जीरो सिक्सटी का ट्रांसफार्मर लगाया गया है, जो कि 15 एम्पियर करके एक एक ट्रांसफार्मर है। 900 वाट 1000 वाट तक इसकी कैपेबिलिटी है। 900 वाट से 1000 वाट का एक एक, एक amplifier आपका 1000 वाट करके आप लेके चलिए, ठीक है। यहाँ पे इसका ज़्यादा मिलेगा, पर मैं 1000 वाट बोल के ही चल रहा हूँ, ओके। यहाँ पे सेंट डस्ट कोर यूज़ किया गया है, जो कि बेस्ट क्वालिटी का कोर माना जाता है, और वही हम यूज़ करते हैं, क्योंकि ये कोर के अंदर ना काफ़ी सारा करचुपी हो जाता है। बोले तो <clears throat> पचास साठ रुपये से शुरू करके इसको सौ डेढ़ सौ दो सौ तक भी मिल जाता है, तीन सौ साढ़े तीन सौ साढ़े चार सौ पाँच सौ। तो उसके अंदर से बेस्ट ग्रेड का हम यूज़ करते हैं। और प्रॉफिट के चक्कर में कई लोग इसको सस्ते सस्ते सस्ता प्रोडक्ट मतलब एक और लगा देते हैं, Heatsink भी एकदम पतला वाला यूज़ कर लेते हैं, और वैसा हम काम नहीं कर रहे हैं। आप देख सकते हैं क्वालिटी एकदम ज़बरदस्त रखा गया है। सॉफ्ट स्टार्टर भी लगाया गया है। यहाँ पे आपको पट्टी लगाया हुआ देख रहा होंगे, देख रहे होंगे पट्टी लगा हुआ है। ये एक्चुअली यहाँ पे एनटीसी लगा हुआ है, प्लस इधर रेजिस्टेंस भी लगा हुआ है, जो कि सॉफ्टली स्टार्टिंग स्टार्टिंग करने के लिए। इधर हमारे electro hub ब्रांड का स्पीकर प्रोटेक्शन भी लगाया गया है, जिसके इंडिकेटर यहाँ पर दिया हुआ है। पावर एलईडी के साथ ये कनेक्टेड है। डायरेक्टली ऑन करेंगे amplifier को तो ये तुरंत ये ऑन नहीं हो जाएगा, जब तक स्पीकर प्रोटेक्शन आपका एक्टिव नहीं होगा, स्पीकर line output line clear नहीं होगा, तब तक ये पावर एलईडी शो नहीं करेगा। यहाँ पे दस हज़ार माइक्रोफैराड सौ वोल्ट का कैपेसिटर लगा हुआ है, जहाँ पे चार पीसेस ऑफ लगा हुआ है। यहाँ पे कैपेसिटर दो दो करके पैरेलली कनेक्टेड है, ठीक है, दो सीरीज में है, ओके दोस्तों। और बैक साइड में आपको बनाना कनेक्टर, जो कि हम बेस्ट क्वालिटी का बनाना कनेक्टर आपको वो देख सकते हैं टर्मिनल, देखिए ये वाला देखिए, जॉइंट वाला यूज़ किए हैं जो कि अच्छी क्वालिटी का है। सी एम ए यूज़ किया जाता है, सेम टू सेम हमने यूज़ किया है यहाँ पर। और ये सब ग्रिल जो है ना, ये एकदम इससे भी हल्का टाइप का ग्रिल आता है, पर वो हम नहीं लगाए। टोटली हमारी जो ग्रिल वगैरह है, कैबिनेट वगैरह नहीं, अच्छी क्वालिटी का शाइनिंग के साथ रेडी किया गया है। यहाँ पे एक फ्यूज़ दिया गया है, एक इनपुट दिया गया है। यहाँ से कोई भी आप एक्स्ट्रा आउटपुट लेके नहीं बजा सकते हैं, जो कि कोई दूसरा एम्पलीफायर की कनेक्ट करना चाह रहे हैं आप, तो ये नहीं होगा इसके अंदर, क्योंकि इसके अंदर उतना जगह नहीं है। कस्टमर की डिमांड के हिसाब से हम इसको कस्टमाइज़ किए हैं, सो उसी हिसाब से इसको तैयार किया गया है। आपको अगर वैसा डिमांड चाहिए कि हमें आउटपुट सेक्शन भी चाहिए, तो वो हमें आपको बताना पड़ेगा, तो उसी हिसाब से काम होगा। As it is same amplifier ये भी है, सिर्फ इसका हमने कोर थोड़ा सा बड़ा कर दिया था। मेरा इसका छोटा साइज़ का कोर जो स्मॉल है, इसी के हिसाब से ये ट्रांसफार्मर है। ये साइज़ का कोर ख़त्म हो गया था, सो बड़ा साइज़ का कोर मेरे को इसके अंदर डालना पड़ा। अदरवाइज़ ये totally same to same amplifier है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए इसको हम टेस्टिंग वीडियो थोड़ा सा देख लेते हैं। और ये आपको कैसा लगा ये एम्पलीफायर की वीडियो और इस फिनिशिंग कैसा लगा, टोटल ऑल ओवर हमें बता दीजिए, comment कीजिए। और आ, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।